असलाम उलिकम वीवर्स तो आज मैं आपको बताने जा रही हूं समोसा रेसिपी देखिए यह कितने क्रिस्पी समोसे बने है तो आईए जान लेते हैं इसको बनाने की रेसिपी तो इसके लिए मैंने लिया है दो किलो यह कीमा आप घर पर भी कीमा कर सकते हैं या मार्किट से मेरी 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 में लिया जिसको लेख कर लिया है चोप कर लिया है आप चाहें तो बारिक पर इस भी सकते हैं अब कीमा को makan अब फ्राइ करना है तो इसके लिए मैं अउप और यह उइल लेना होगा मौने फो टेबल श्पून णोंञर लिया है इसको में थोड़ा गरम होने किमा कीम किता है अबHa un수ải करें तो ना उसमें लिए देशी करने पाने के लाशंच अब झाफ कीमा अगज हम इसे आiiii किमे को जब हम ख्राय करते हैं पान हावे पानी खोड़़ता है आथा दूढ़के अब आभ पानी ठोड़ाहा आगा तो आघा पानी होने पर इने किमे का पानी निक्ला हूए इसे अच्छी तरीके से चलाते से रहेऊ ऐा थोड़ा थोड़ा कम होता जा रहा है, अब हम इसमें मिर्ची डाल देंगे, जम ने पैस्ट बनाया था मिर्ची का, उसको हम इसमें एट कर देंगे, उसको हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे, बस इसका पानी ड्राइ होने तक हमें इसको चलाते रहना है, जब इसका पान कला मंगहीं ह Cartina अलमॉस्ट ड्राइब चुका है अब हम गेस की फ्लेम को हम कि ऊफ़ कर देंगे और इस पेस्ट को ठंडा होने रख दिएगे क्योन कि ठंडा होने के बाद ही हम इसे सब इसे अब मैंने ले लिया है ये पोधिना सुका हुआ और कसूरी में थी और ये कोधमीर ये सब हमें उसमें एट करना है और मैंने यह दो बड़े जाइक कर लिया है यह बहुताँत हैं और यह 2 मेगी मसाला इंसमें अब मैंने इदर मेदा लेलिया है 4 डेबल स्पून मेदा है इसमें में पाणी एइड Thai зн이prises में पाकलब मेदा का इसका समोसाद आपो चेपका था एंगे'd sap कहते हैं जो लेप होता ही है वो बना रही हूं मैं हम इसको एकदम पतला बनाना है देखिए इसकी कंसिस्टेंसी कितना अच्छा ये बनकर रेडी हो गया है इसी तरीके से आपको रेडी करना है अब समोसो के लिए मैंने ये मार्किट की पट्टियां ली है इसे समोसा पट्टी कहते हैं आप चाहें तो घर पर भी बना सकते हैं मैंने अपनी पिछली वीडियो में इसको बनाना बताया है इस बार मैं मार्किट की यूज़ कर रही हूं ये बहुत ही अच्छी होती है आप जरू ट्राइ करें अब ये हमारा कीमा ठंडा हो चुका था इसमें मैंने प्याज एट कर दिये अच्छे से मिक्स करना होता है अब ये सब भी हम इसमें मिक्स कर देंगे इसको भी हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे अब ये मैंने मेगी मसाला एट कर दिया इसमें दोनों पेकिटिस मेट कर देंगे मेगी मसाले के इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है समोसे में अब ये जो मैंने पट्टियां ली थी देखिए कितनी अच्छी मार्केट की बनीवी पट्टि आती है आप अगर घर पर ही बनाना चाहते हैं तो आप देख सकते मेरी वीडियो पहले वाली अब मैं इसको आपको बनाना बता देती हूँ किस तरीके से हमें समोसे का शेव देना है ये देखिए इस तरीके से अब मैं इसमें फिलिंग कर दूँगी हमें कम-कम ही इसमें भरना है ताकि समोसा हमारा तलने के टाइम पर फटे ना अब यह जो मैंने इसमें लेप रेडी किया था उसको मैं यहां पर इस तरीके से लगाऊंगी और इसको फोल्ड कर दूँगी यह देखिए बहुत आसानी से समोसे बनकर रेडी हो जाते हैं बहुत ही टेस्टी लगते हैं आप जरूर इसको ट्राइ करिए मेरी वीडियो पसंद आये तो प्लीज लाइक करें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें देखिए बनकर रेडी हो गया, इस तरीके से मैं सारे समोसे रेडी कर लूँगी, सारे समोसों को मैंने रेडी कर लिया है, सारे ही समोसे काफी अच्छे बनकर रेडी हुए है, अब हम इने फ्राइ कर लेंगे, तो फ्राइ करने के लिए मैंने हाई फ्लेम पर ही पेले तेल को गरम कर लिया था, उसके बाद हमें लो फ्लेम पर ही इसको फ्राइ करना है, ताकि अच्छे तरीके से हमारे समोसे फ्राइ हो जाए, देखिए हलके हलके ब्राउन हो गए हैं आपको इस तरीके से पलट पलट कर इसको फ्राइ करते रहना है देखिए गोल्डन फ्राइ हो चुके हैं हमें गोल्डन फ्राइ होने तक ही इसको करना है काफी क्रिस्पी बनकर रेडी होते हैं अब हम यह फ्राइ हो चुके हैं अब हम इसको अब प्लेट में निकाल लेंगी यह हमारे समोसे बनकर रेडी हो चुके हैं अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आएं तो आपसे मेरी हमबल रिक्वेस्ट है प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें अब हमारे सब्सक्राइब करेंगी